एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल टोना टोटका में आज हम आपके लेकर आए हैं एक बहुत ही सरल और सकती सारी टोटका जिसकी मज़़ से आप किनी वीदो वेक्टी को अलग कर सकते हैं इस टोटके को जानने के लिए आपको वीडियो को अंतग देखना होगा तभी आप बिना कोई गलती किये हुए इस टोटके को पूरा कर पाएंगे चलो जानते हैं आज के हमारे इस विशेश टोटके के बारे में कभी कबार क्या होता है कि हमारी जिन्दगी में कुछ ऐसे छणा आ जाते हैं जिन में कुछ ऐसे कदम अपने को उठाना पड़ता है कि कोई दो ऐसे व्यक्ति जिन को अलग करना हमारे लिए बहुत ही जरूरी हो जाता है जैसे कि हमारे परिवार में दो व्यक्तियों का ऐसा गुठ हो जाता है जो मिलकर हमारे नाक में दम कर देते हैं चाहे वो सस्रॉराल में हो चाहे वो माईके में हो कहीं पर भी हो उनकी वज़े से हमें दुकान वव होता है इसलिए उनको अलग करना बहुत ही जरूरी होता है कभी कबार यह भी होता है कि आपका पती आपको छोड़ कर किसी और उरत के साथ चला जाता है या किसी और उरत को अपनी पत्नी सरूब मानने लगता है तो इस situation में आपके साधी सुदा जीवन में जहर खुल जाता है और उन दोनों का अलग होना बहुत ही जरूरी हो जाता है अगर समय रहते हम उनको अलग नहीं करते हैं तो हमारा डिवोस होने तक की बात आ जाती है तो इस situation में उनको अलग करने के लिए इस परस्थितियों में उनको अलग करने के लिए यह तोटका मैंने आपको पलब्द कराया है आप इस तोटके की मदद से अपने पती और उस सोतन को अलग करके अपने साधी सुदा जिन्दगी में खुशिया ला सकते हैं साथ इसाथ यह तोटका उनके लिए भी बहुत ही खास है जो अपने प्यार को खोच चुके है कभी कबार छोटे सी लड़ाई जगड़े की वज़े से आपका प्यार आपको छोड़के चला जाता है और वो किसी दूसरों की बातों में आ जाता है और उससे प्यार कर बेड़ता है या उसकी बातों में आने से वो आपको नफरत करने लगता है तो उन दोनों में जगड़ा कराना बहुत ही जरूरी हो जाता है तो उन दोनों में जगड़ा कराने के लिए भी हमारा ये टोटका कामगार सिध होता है तो चलो जानते हैं आज के हमारे इस सकती साली टोटके के बारे में इस उपाय को करने से पहले आपको एक बार उन दोनों वेक्तियों का चहरा अपने मन में यानि अपने दिमाग में ध्यान लाना यानि उसको अपने नजरों के सामने से निकालना है ध्यान में फिर दो लाल मिर्च लेनी है और इन्हें अपनी मुठी में बंद करनी है लाल मिर्च आपको दाई मुठी में ही बंद करनी है उसके बाद में आपको इस मंतर का ग्यारा बार जाप करना है मंतर इस परकार है ओम कली कली अमुक जिंदगी फरतक हो चली पवन की गती इस मंतर का आपको 11 बार जाप करना है मंतर जाप के बाद मिर्च को आग में डाल कर जला दे फिर देखना कुछ ही मिंटों में उन दोनों में जगड़ा होना सरू हो जाएगा और 24 गंटे के अंदर अंदर वे दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे इसलिए हमने आपको टोटके में सारी बाते बताई है उसके बावजुद अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है या आप टोटका करते हो और आपको फल नहीं मिलता है तो आप गुरुजी से संपरक करके अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हो और टोटके से समझ ज प्राप्त कर सकते हो जय माकाली भक्तो जय माकाली